तुष्टिकरण की वोट बैंक के लोभ के बगैर, एपीसमेंट पॉलिटिक्स के मोह के बगैर बंगाल की संस्कृति को पुनर्जीवित कर कर फिर से पूरे विश्व में और भारत में गौरव का स्थान अगर कोई दिला सकता है तो केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी दिला सकती है। और बंगाल को विकास के रास्ते पर जो आज़ादी के वक्त जीडीपी में बंगाल का कंट्रीब्यूशन था, वो कंट्रीब्यूशन फिर से एक बार प्राप्त करने के रास्ते पर बंगाल को कोई ले जा सकता है तो केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी ले जा सकती है। ये 5 साल के अंदर नरेंद्र मोदी सरकार ने बंगाल के विकास के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। पश्चिम बंगाल में 2 लेन, 4 लेन, 6 लेन रोड की सुविधा लगभग 800 किलोमीटर से ज्यादा बढ़ाने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। इसके लिए 10,000 करोड़ रुपए का खर्च किया है। पश्चिम बंगाल में 2,500 किलोमीटर ग्रामीण सड़कों का निर्माण भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने पूरा किया है। इसके लिए और 1200 करोड़ का खर्च किया है। भारत बांग्लादेश सीमा समझौता 68 साल पुराना एक विवाद को समाप्त करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है और एंक्लेव में रहने वाले लाखों लोगों को एक राहत का संदेश पहुंचा है। रेलवे बजट सिर्फ 14 से 18 का 5,400 करोड़ से ज्यादा बंगाल के लिए रखा गया है। कलकत्ता का मेट्रो प्रोजेक्ट पर 12,500 करोड़ रुपया लगाया गया है। स्वामी विवेकानंद ट्रेन की शुरुआत की है। अक्टूबर 2014 में विशेष तीर्थयात्री पर्यटन ट्रेन की भी शुरुआत की गई है। 2015 में 500 मेगावाट का एक सोलर पार्क भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने लगाया है। केंद्रीय सहायता से पश्चिम बंगाल में हावड़ा, न्यू टाउन kolkata, मध्यग्राम में 3 सोलार सिटी विकसित करने का काम हो रहा है। जिन पार्टियों के अंदर इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं होती है, वो पार्टियां देश की डेमोक्रेसी को मजबूत करने के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए अपना कंट्रीब्यूशन नहीं कर सकती हैं। दूसरी ओर जो बिखरा हुआ विपक्ष है, हर पार्टी परिवारवाद से घिरी हुई नजर आती है। अपने परिवार के लोगों को ही आसीन करने के लिए उनके चुनावी एजेंडे दिखते हैं।
राष्ट्र की सुरक्षा के लिए, राष्ट्र के महत्वपूर्ण मसलों के लिए भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट नीति लेकर आई है, चाहे वो टेररिज्म हो, चाहे एनआरसी हो, चाहे सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल हो, चाहे धारा 370 और 35A को हटाने की बात। ये किसी भी बात पर हमारा संकल्प पत्र कोई कंफ्यूजन नहीं रखता है। क्रिस्टल क्लियर नीति हमने चारों मुद्दों पर अपनाई है। टेररिज्म के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति लेकर हम जाएंगे, इसको आगे बढ़ाएंगे। एनआरसी को देश भर के अंदर एनआरसी को इंप्लीमेंट कर कर एक राष्ट्रीय स्तर पर नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स की रचना करेंगे। सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल जो आसपास के देशों से वहां की धार्मिक लघुमती जो यहाँ शरणार्थी बनकर आई है, इनको नागरिकता देने के लिए भी हमने अपनी प्रतिबद्धता को दोहराया है। जो बांग्लादेश से शरणार्थी आए हैं, चाहे वो हिंदू हो, बौद्ध हो, सिख हो, जैन हो, क्रिश्चियन हो, वो सबको हम नागरिकता देने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने अपने संकल्प पत्र के अंदर स्पष्टता से संकेत दिए हैं। धारा 370 और 35A के लिए भी हमने हमारा कमिटमेंट दोहराया है। जब भी नई सरकार बनती है वो धारा 370 और 35A को बदलने के लिए निश्चित रूप से प्रभावी रूप से कदम उठाएगी। एक और मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए स्पष्ट नीति देश की सुरक्षा के लिए घोषित कर कर 5 साल में इसका इंप्लीमेंटेशन कर कर जीरो टॉलरेंस टुवर्ड्स टेररिज्म ये नीति को जमीन पर उतारने में भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार सफल हुई है। और हमने हमारे संकल्प पत्र के अंदर इस नीति को और दृढ़ता के साथ आगे बढ़ाने का वादा देश की जनता के सामने किया है। दूसरी ओर बिखरा हुआ विपक्ष, हर पार्टी विपक्ष की अपनी वोट बैंक की पॉलिटिक्स के खातिर देश की सुरक्षा के अहम मुद्दों पर चुप दिखाई पड़ती है। ऐसे मसले जिसका जवाब देश की जनता चाहती है, इस पर कोई स्पष्ट नीति या स्पष्ट वादे लेकर विपक्ष जनता के बीच में नहीं आया है। विपक्ष के घोषणा पत्र का, विपक्ष के मैनिफेस्टो का एनालिसिस करते हैं तो उसमें देश की सुरक्षा के लिए कोई स्पष्ट नीति का अभाव दिखाई पड़ता है। दूसरा, नेतृत्व के बारे में भी ये चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी और एनडीए मोदी जी के नेतृत्व के साथ आगे बढ़ रही है। मोदी जी का नेतृत्व देश भर की जनता ने ये 5 साल में अनुभव किया है। एक निर्णायक नेतृत्व हमने देने का प्रयास किया है, सफल प्रयास किया है। एक पारदर्शी नेतृत्व देने का हमने प्रयास किया है। एक संवेदनशील नेतृत्व, गरीबों के लिए मन में संवेदना रखने वाला नेतृत्व देने का हमने सफल प्रयास किया है। और इन नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व को देश की जनता ने स्वीकारा है। कठोर फैसले लेने वाला, देश की सुरक्षा के लिए, देश के अर्थतंत्र की गाड़ी को पटरी पर लाने के लिए, देश के अंदर से भ्रष्टाचार को नाबूद करने के लिए। जहां तक बंगाल का चुनाव है, बंगाल के 2 चरण के चुनाव में ममता बनर्जी ने अब उनकी बौखलाहट स्पष्ट रूप से नजर आती। 2 चरण के चुनाव में ममता दीदी को अपनी हार स्पष्ट रूप से दिखाई देती है और वही हताशा से प्रेरित होकर वो चुनाव आयोग पर आरोप लगा रही है, विपक्ष पर आरोप लगा रही है। सभी लोकतांत्रिक तरीकों का बंगाल के अंदर दफन करने वाली ममता दीदी आज लोकतंत्र की बात कर रही है। वो देखकर कम से कम मेरे जैसे कार्यकर्ता को बहुत अच्छा लगता है कि ममता दीदी को अब लोकतंत्र याद आ रहा है। स्थिति यह है कि हमारी रैलियों को परमिशन नहीं दी जा रही है, हमारे नेताओं के हेलीकॉप्टरों को जमीन पर उतरने की परमिशन न देने वाली ममता बनर्जी आज स्थिति हो गई है कि उनकी रैलियों को जनता परमिशन नहीं दे रही है। कई जगह पे रैली रद्द कर कर उनको पैदल मार्च करने के लिए मजबूर होना पड़ा है क्योंकि रैलियों में भीड़ नहीं उमड़ रही। मीडिया भी मजबूर है ममता दीदी का स्टेज ही दिखाने के लिए, क्योंकि भीड़ दिखाएंगे तो एक्सपोज हो जाएंगे, इस प्रकार की स्थिति हुई है। तो उनकी रैलियों में कहीं भीड़ नहीं दिखाते हैं, सिर्फ स्टेज दिखाते, ये स्थिति आई है। उन्होंने मतदाताओं के मन में डर का माहौल पैदा करने का पूरा प्रयास किया है, घटनाओं के आधार पर किया है, प्रचार के आधार पर किया है। मगर मैं बंगाल के मतदाताओं का धन्यवाद भी करना चाहता हूं और उनको आश्वासन भी देना चाहता हूं कि चुनाव आयोग के तत्वाधान में ये न्यूट्रल चुनाव होने जा रहे हैं। किसी को डरने की जरूरत नहीं है, अपने मत की अभिव्यक्ति डरे बगैर बेखौफ करनी चाहिए।
और पूरे के पूरे गांव जब इकट्ठा होकर वोटिंग करने जाते हैं तो कुछ गिने चुने गुंडे किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैं बंगाल के ग्रामीण मतदाताओं को अपील करने आया हूं, पूरे गांव ने इकट्ठा होकर मतदान केंद्र पर जाना चाहिए और अपने मत का डर के बगैर अभिव्यक्ति करना चाहिए, अपने मत को अभिव्यक्त करना चाहिए। हर जगह पर सीआरपीएफ तैनात है, हर जगह पर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी लोकतंत्र के प्रहरी बनकर खड़े हैं। बंगाल के मतदाताओं को डरने की जरूरत नहीं है और मैं मानता हूं कि समय आ गया है कि बंगाल की जनता ने ये जो भय का माहौल खड़ा किया है टीएमसी ने, इसका मुकाबला करने के लिए। और ममता दीदी कहती है कि ये चुनाव बंगाल का चुनाव नहीं है, ये देश भर का चुनाव है। मैं भी यही कहना चाहता हूं, परंतु बंगाल के लिए चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है। बंगाल के अंदर कानून और व्यवस्था की जिस प्रकार से स्थिति ममता बनर्जी ने करी है, ममता दीदी ने करी है, अब सबको लगता है कि कम्युनिस्ट तो अच्छे थे। इस प्रकार के वातावरण की निर्मित ममता दी ने की है। बंगाल की संस्कृति के साथ तुष्टिकरण की वोट बैंक ने, एपिसमेंट की वोट बैंक की पॉलिटिक्स ने बंगाल की संस्कृति को दबाने का, तहस नहस करने का, नष्ट करने का काम किया है। पुलिस और ब्यूरोक्रेसी ने डेमोक्रेसी के अंदर अपना रोल छोड़कर पॉलिटिशियन का रोल ले लिया है, राजनेताओं का रोल लिया। राजनेता मौन है, ब्यूरोक्रेसी और पुलिस ही तंत्र को चला रही है। बाबूशाही ये बंगाल के लोकतंत्र को हड़प कर गई है। नारदा, शारदा, सिंडिकेट राज, इसने बंगाल के अंदर एक भ्रष्टाचार का भयंकर माहौल खड़ा किया है और बंगाल की जनता ये भ्रष्टाचार के माहौल से त्रस्त है। इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट 1.001% भी आगे नहीं बढ़ा है। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी नीचे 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 जा रहा है। और जिस प्रकार से हिंसा ने यहाँ अपनी जगह बनाई है, इसमें लोकतंत्र भी बहुत आहत हुआ है। पंचायत के चुनाव इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। 37% लोग अपना मत नहीं दे पाए। 41 प्रकल्प के माध्यम से बंगाल के पूरे नक्शे को एक विकसित बंगाल बनाने की दिशा में हम आगे बढ़े हैं। जल मार्ग विकास परियोजना के तहत नेशनल वाटरवे इलाहाबाद से हल्दिया तक इसको मंजूर किया गया है। ताजपुर पूर्व मेदिनीपुर में न्यू डीप सी पोर्ट को बनाने का निर्णय लिया गया है। हल्दिया पोर्ट, कलकत्ता पोर्ट को आधुनिक बनाने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने शुरू किया है। एक्सप्रेसवे पानागढ़ से दुर्गापुर से हल्दिया तक का भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने अप्रूव किया है। और kolkata पोर्ट से रोड कनेक्टिविटी भी करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। kolkata डॉकयार्ड तथा हल्दिया डॉक कॉम्प्लेक्स को रेल कनेक्टिविटी देने का काम शुरू हो गया है। हल्दिया में एलएनजी की फैसिलिटी को दिया गया है। New ICD development in North Bengal Darjeeling के अंदर ये शुरू किया गया है। kolkata में integrated export based leather and footwear cluster को बनाने का काम भी ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। और मुझे बड़ा दुख है कि जिस योजना से पूरे देश के 50 करोड़ गरीबों को 5 लाख तक का स्वास्थ्य बीमा का स्वास्थ्य का खर्चा जो नरेंद्र मोदी सरकार उठा रही है, वो आयुष्मान भारत योजना को बंगाल के गरीबों से दूर रखने का काम ये ममता बनर्जी की टीएमसी सरकार कर रही है। मैं बंगाल की जनता को अपील करने आया हूं कि चुनाव देश के लिए तो निर्णायक है ही, परंतु बंगाल के अंदर लोकतंत्र को रिस्टोर करने के लिए भी ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है। और भय रहित होकर मैं बंगाल के हर मतदाता को अपील करना चाहता हूं कि खुलकर अपना मत अभिव्यक्त करें। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व को आप समर्थन करिए। भारतीय जनता पार्टी के निशान कमल पर बटन दबाकर फिर से सोनार बांग्ला के निर्माण के लिए भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दीजिए। तुष्टीकरण सिंह की वोट बैंक के लोभ के बगैर, एपीसमेंट पॉलिटिक्स के मोह के बगैर बंगाल की संस्कृति को पुनर्जीवित कर कर फिर से पूरे विश्व में और भारत में गौरव का स्थान अगर कोई दिला सकता है तो केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी दिला सकती है। और बंगाल को विकास के रास्ते पर जो आजादी के वक्त जीडीपी में बंगाल का कंट्रीब्यूशन था, वो कंट्रीब्यूशन फिर से एक बार प्राप्त करने के रास्ते पर बंगाल को कोई ले जा सकता है तो केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी ले जा सकती है। ये 5 साल के अंदर नरेंद्र मोदी सरकार ने बंगाल के विकास के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। पश्चिम बंगाल में 2 लेन, 4 लेन, 6 लेन रोड की सुविधा लगभग 800 किलोमीटर से ज्यादा बढ़ाने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। इसके लिए 10,000 करोड़ रुपए का खर्च किया है। पश्चिम बंगाल में 2,500 किलोमीटर ग्रामीण सड़कों का निर्माण भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने पूरा किया है। इसके लिए और 1200 करोड़ का खर्च किया है। भारत बांग्लादेश सीमा समझौता 68 साल पुराना एक विवाद को समाप्त करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है और एंक्लेव में रहने वाले लाखों लोगों को एक राहत का संदेश पहुंचा है। रेलवे बजट सिर्फ 14 से 18 का 5,400 करोड़ से ज्यादा बंगाल के लिए रखा गया है। कलकत्ता का मेट्रो प्रोजेक्ट पर 12,500 करोड़ रुपया लगाया गया है। स्वामी विवेकानंद ट्रेन की शुरुआत की है। अक्टूबर 2014 में विशेष तीर्थ यात्री पर्यटन ट्रेन की भी शुरुआत की गई है। 2015 में 500 मेगावाट का एक सोलर पार्क भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने लगाया है। केंद्रीय सहायता से पश्चिम बंगाल में हावड़ा, न्यू टाउन kolkata, मध्यग्राम में 3 सोलार सिटी विकसित करने का काम हो रहा है। पश्चिम बंगाल के बर्नपुर स्थित इसको स्टील प्लांट को आधुनिकीकरण और एक्सपांशन किया गया है।
ये है पहला सवाल सा।
तृणमूल कांग्रेस क्या
तृणमूल कांग्रेस की पंचायत के लोग एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को वोट नहीं डालने दिया।
नहीं, ये तो मैं कह रहा हूं बंगाल के अंदर लोकतंत्र स्वतंत्र नहीं है, लोगों के मत का गला घोंटने का काम किया जा रहा है। मैं बंगाल की जनता को अपील करने आया हूं कि जरा भी भय मन में रखे बगैर बेखौफ होकर मतदान करिए। पूरे गांव ने साथ में निकलकर मतदान करना चाहिए। चुनाव आयोग ने पुख्ता व्यवस्था करी है फ्री एंड फेयर इलेक्शन की, इसीलिए ममता दीदी बौखलाहट में।
अमित जी, दूसरा सवाल था
Amit Shah ji, Amit ji,
अरे नाम बोलो यार, क्या कर रहे हो आप, कहां बोल रहे हो
ये sir Rahul Gandhi, sir Rahul,
Amit ji,
भाई? कोई एक पूछोगे तो सुनाई पड़ेगा, ऐसे नहीं होगा press conference।
sir one second sir, I said two question sir. Sir Rahul Gandhi का जो एफिडेविट है उसको अमेठी में एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ने चैलेंज किया है। उनको कहा गया है कि उनका सिटीजनशिप और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के ऊपर उनको साफ होना है because उस पर डिस्प्यूट है। आपका comment sir, Rahul Gandhi affidavit.
नहीं, इसमें मेरा कोई कमेंट करने का सवाल ही नहीं है। वो रिटर्निंग ऑफिसर को देखना है। किसी निर्दलीय ने आपत्ति की, मैं मानता हूं अगर आपत्ति है और सवाल पूछे गए तो सबने जवाब देने चाहिए।
अमित जी, Republic TV से Suryagni Roy.
Amit ji, this
Amit ji, Republic TV से सूर्याग्नि रॉय। सलमान खुर्शीद ने एक bjp के नेता को बाटला हाउस के ऊपर डिबेट के लिए चैलेंज किया है। उनका ये मानना है कि वो किसी गौशाला में भी डिबेट करने के लिए राजी है ताकि ये पता चल जाए कि गाँवों का काउस का सपोर्ट किनके साथ है। इस पे क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं ऐसी ओछी बातों पर टिप्पणी नहीं करता। देखिए, बाटला हाउस का जहां तक सवाल है, बाटला हाउस एनकाउंटर यूपीए के समय में हुआ, उनकी सरकार ने किया। अब सलमान खुर्शीद हमें सवाल कर रहे हैं। मेरा तो कांग्रेस पार्टी से ये सवाल है कि बाटला हाउस का जब एनकाउंटर हुआ, सोनिया जी को रोना आ गया बाटला हाउस के आतंकवादियों के मरने पर, जबकि अपना एक पीआई, बहादुर पीआई वहां शहीद हो गया, उसके मृत्यु पर रोना नहीं आया। इस पर कांग्रेस ने जवाब देना चाहिए। हम बांग्लादेशी शरणार्थियों को उनका अधिकार दिलाना चाहते हैं। हम बंगाल के अंदर से बांग्लादेशी घुसपैठियों को चुन चुन कर निकालना चाहते हैं, इसलिए हम बंगाल के अंदर विशेष फोकस कर रहे
अमित जी, अमित जी, अमित ji,
Amit Shah ji, Amit Shah ji.
हैं। एक सेकंड,
आप बोल रहे हैं सोनार बांग्ला के लिए आप लड़ेंगे और आप बाहर जो योजना है सब दे रहे हो, पर आप 22,000 लोग जेट एयरवेज से जो खड़े हैं,
22,000 लोग
जेट एयरवेज का 22,000 लोग का काम गया हुआ है, तो नरेंद्र गोयल को भी आपने जाने दिया और अभी भी जो जितने लोग हैं उनके लिए कुछ नहीं किया, एसबीआई ने उनको हेल्प नहीं किया। तो यहाँ पे भी जो वेस्ट बंगाल में भी जो लोग हैं वो भी जो चीट फंड स्कैम्स हुए हैं उनके परिवार वेट कर रहे हैं कुछ हेल्प के लिए।
नहीं, चीट फंड के सारे जो आरोपी हैं, देखिए चीट फंड हुआ बंगाल के अंदर, स्थानीय प्रशासन ने पूरे प्रमाण, पूरे प्रूफ नष्ट कर दिए। यही तो हमारी लड़ाई है, हमारा व्यक्तिगत लड़ाई किसी ने नहीं है। यहां की पुलिस ने पहले सारे प्रमाण नष्ट कर दिए हैं। ना ममता दीदी चाहती है कि चिट फंड की जांच हो, हम तो चाहते हैं चिट फंड की जांच हो। जैसे ही यहां पर ममता दीदी की सरकार नहीं होगी, चिट फंड के सारे आरोपियों को अपनी किए की सजा जरूर मिलेगी। इसके लिए हम कटिबद्ध हैं।